हेलो दोस्तों आज हमारे पास है अपाचे आर्टी आर्टी ओल्ड मॉडल तो दोस्तों आज में इसके बारे में आपको पांच खुबिया बताने वाला हूं अगर आप इसको लेना चाहते हैं सेकंड हैं या सोच रहें लेने का तो यह वीडियो को रास्तक जरू देखिएगा कोशिस करता हूं आपको कुछ मदद मिलेगी तो दोस्तों पहले रिजन की बात की जाए तो इसका इंजन जी हां दोस्तों 180cc का इसका इंजन काफी स्मूद और रिफाइनमेंट इंजन दिया गया है जो कि इसका टॉप स्पीड आप लोग देख सकते हैं 130 के करीब जाती है आप लोग देख सकते हैं मेरी बाइक अभी 42,000 चली है आप इसकी टॉप स्पीड देख सकते हैं मैंने अभी 120 तक चलाई हुई है लेकिन यह 130 तक चली आती है इसका इंजन 180cc में काफी रिफाइन इंजन दिया गया है जो कि आपको गजब का पेकप देता है और साथ साथ काफी अच्छी स्पीड देता है अगर आप इसको 180cc के किसी और मोटर साइकल से कमपै करें तो आपाचे आटीए अट्यवड मोडल की दूसरी हो भी है इसका maintenance जिया दोस्तों जिरो maintenance बाइक है इसमें इसमें इसरे आपको time to time सर्विस कराती जानी है और आप सिवाइक को चलाते जाओ ये बाइक सätt क्रातर है यह कभी यह किसीस काली दिक्कत नहीं दैती है आप सब्सक्र तो आपको 800 रुपे की बिठ लेवर कोस्ट परती है तो दोस्तों अब बात की जाए इसकी तीसरी खूबी की जैसा कि आप जानते हैं ये काफी स्पीड में चलती है बाइक और इसके साथ साथ इसमें ब्रेकिंग सिस्टम का भी होना बहुत जरूरी है तो यही इसकी तीसरी ख सेमडिब की है यही तीसरी कूब यही इसकी ब्रेकिंग सिस्टम बहुत ही गजब की है आप जहां बाइक को रोके कि हूँ भाई थम जाती है और दोस्तों मैंने देखा कई बाईकों फस्ट काफिक परती है बाइक दोस्तों यह पास दोस्तों यहां開ईकります इसमें अब समय जैसा कि आप देख सकते हैं इस प्लेट को यह प्लेट अब खराब होने लगी है क्योंकि इसकी डिक्सपेट गुर चुके हैं लेकिन अभी तक इसकी ब्रेकिंग सिस्टम में कोई दिक्कत नहीं आई हुई है स मभी थना लाएब है सो अब बात कि जाए आप एर 10 की अरिए 14 हूबी की बारे में जो कि आप सामने देख सकते हैं चोपी कोई की है इसकी हैंडल जी यह उस्का हैंडल वः काफी जाधा स्मूध चलता है और आप का अच्छी तरीकिर से इसको lean करके चला सकते हैं ना इसमें आपकी कमरदर्द होती है ना इसमें आपको cutting करने में कोई दिक्कत होती है आप लोगे इसका handle बारे भी देख सकते हैं काफी stylist दिया गया है जो कि अभी भी इसमें नए new model में BS6 में यही handle आ रहा है यह BS3 bike है दोस्तो 2013 model तो दोस्तो अब बात की जाए Apache RTR 180 की 5 भी खूबी के बारे में दोस्तो खूबी है इसकी और भी है और कमिया भी इसकी बहुत सी है उसके उपर भी मैं एक वीडियो बना दूँगा तो दोस्तो इसकी 5 भी खूबी की बात की जाए तो इसकी वो खूबी है इसकी resell value जी हां दोस्तो आप इसको comparison कर सकते हैं Pulsar 180 से और ये रही आपकी Apache 180 इसकी resell value आप खोश से कहीं ज़्यादा मिल जाती है क्योंकि इसकी demand ज़्यादा रहती है और ये बहुत ही कम available हो पाती है resell selling में तो दोस्तो इसकी इसी कारण से resell value बढ़ जाती है आप इसकी कमियाँ को जानने के लिए भी मैंने एक video बना रखिया वो भी इसको check कर सकते है और दोस्तो आप comment में बता सकते हैं इसकी खूबी और कमियाँ के बारे में आपका क्या experience रहा है इसके बारे में और दोस्तो आपको वीडियो कैसी लगी comment करके जरूरत आईएगा वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को like और हमारी चैनल को subscribe करना ना भूलें